नोईडा में फिर्शिटी बन रही है इसको किस तरह से विकास करूप के देखते हैं नहीं मैं इसका स्वागत करता हूँ इससे क्या होगा देखिए लोग यहां आने से इसलिए कतराते थे कि उन्हें सेकुरिटी नहीं मिलती थी उन्हें सरकार से कोई सुवीधा नहीं मिलती आज हर चीज है आज सीकुरिटी भी है आज सुवीधा भी है आज जो है सरकार पैसा भी देती है अगर आप यहां शूटिंग करते हैं तो और इतने अच्छे अच्छे यहां पे लोकेशन्स हैं कि आज तक कोई वहां पहुंच नहीं पाए और उसकी वज़ा यह है कि बस ज वज़ा से तोड़ खोड़ की वज़ा से अक्सर हो जाती थी शूटिंग्स में पब्लिक जो है वो उत्तेजित हैं काफी बेतर हुआ है बहुत बेतर हुआ है बहुत बेतर हुआ है और ऐसा होना भी चाहिए सरकार को डिकर क्या कहींगा देखिए ऐसा है सरकार को डिकर मैं यही कहूंगा कि यह सरकार जो है यह दूसरी बार दूसरी बार चुनकर आई है जनता जो है जनारदन है अगर जनता नारा दोती है तो सरकार पर दूसरी बार नहीं आती है यखीनन यूपी की जनता जो है इस सरकार से खुश है मुक्यमंद्री जी से खुश है इसलिए भारी मात्रा में दोबारा सरकार उनको ले कर आई है तो सिर्फ डायलोगबादी से कुछ नहीं होता डायलोगबादी फिल्मों में चलती है यहां भी थोड़ी बहुत चलती है लेकिन डैलोगबादी के साथ साथ काम भी करना होता है और काम हो रहा है जनता मुतमेन है जनता खुश है इस लिए जनता ने दोबारा इस सरकार को इस दिम्यदार गर्दी या कुर्षी पर बिटाएं जो रामपुर से लेकर सवाल करें तो रामपुर के नवाप के सिदार्य आजकल गर्दी समय आजम खाथ कि देखिए उन पे केस चल रहे हैं वह उनको सदा भी हुई है देखिए वह यहां के नागरिक हैं उन्हें पूरा अधिकार है अपने हैं को डिफेंट करने का अपना मैं ना उनका पक्ष ले रहा हूँ ना मैं उनके विपक्ष में बात कर रहा हूँ लेकिन जो हमारे मुल्क का कानून है वो ये कहता है कि जब तक किसी भी मुल्दिम पे जुर्ब ना थाबित हो कब तक वो बेगुना है तो उन पे मुकदमे शल रहे हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा हमारा तो ऐसा देश है कि हमने अजमल कसाब को भी सफाई देने का मौका दिया जबके पूरी दुनिया ने उसे गोलियां बरसाते हुए देखा था उसके बाद भी उसे अपनी सफाई देने का पूरा मौका मिला हमारा देश तो इतना महान देश है तो उन्हें भी हक है अपनी सफाई देने का अगर वो बेगुना है तो फिर उसमें कोई दर्णने की कोई बात नहीं है अच्छा आप संगम की धर्टी पर रहें ये गंगाजमित तजीव का शहर है राम देश मानस को लेकर इस तरह से विवाद किया जा रहा है क्या लगता है कि ये विवाद कहां ते खुचित है देखिए मैं ये कहूंगा कि किसी को किसी की भी धार में भावनाओं को ठेश पहुंचाने का हक नहीं है वो आप हिंदू है या आप मुसल्मान है या आपका तालुक किसी भी मदभ से है आपको देखिए जो हमारा संविधान है उसने हमको अधिकार दिया है अपनी बात कहने का फ्रीडम आफ एक्स्पेशन कहा में इख्तियार है लेकिन हमें यह हक नहीं है कि हम किसी की भी धार में भावनाओं को ठेश पहुंचाएं यह जो है यह एक जुर्म है संविधान से गिर के बात है तो जो भी करता है जिसकी भी धार में भावनाओं को ठेश पहुंचती है तो आपको अपने मूँ से शब निकालने से पहले यह सूचना चाहिए यह हम सब का मुलक है संविधान ने हम सब को बराबर का अख्तियार दिया है इसमें रहने का किसी को किसी की भी धार में भावनाओं को ठेट पहुचाने का आप नहीं